अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज के वीडियो में कतर से सबसे पहले जो खबर दोस्तों आ रही है, organise reveal stunning medal representing Qatar marine heritage. साथियों, कतर में मरीन हेरिटेज को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे। साथियों, मरीन हेरिटेज के बारे में यदि आप नहीं जानते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा, इसके बारे में दोस्तों मैं कल की वीडियो में आपको बता दूंगा, पूरी जानकारी दे दूंगा। तो साथियों, इस बार जो है कतर की तरफ से वहाँ पे मरीन हेरिटेज का रिप्रेजेंट किया जा रहा है, जिसमें दोस्तों वहाँ जो मेडल वगैरह जो दिया जाएगा उसे रिप्रेजेंट किया गया, यानी रिवील किया गया है कि कौन-कौन से मेडल दिया जाएगा। तीन टाइप का दोस्तों मेडल होगा, जैसा कि गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्जी मेडल। गोल्ड कलर का जो दिखाई दे रहा है इसे गोल्ड मेडल कहते हैं, सिल्वर कलर का जो दिखाई दे रहा है वो सिल्वर मेडल है, और दोस्तों रेड टाइप का हल्का हल्का जो दिखाई दे रहा है उसे ब्रॉन्जी मेडल कहा जाता है। तो ये तीनों मेडल दोस्तों वहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली, ये तीनों मेडल वहाँ पे जो भी लोग जीतेंगे उसे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये कतर की तरफ से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। अगली खबर दोस्तों साथियों आ रही है। साथियों बता दूं आपको, कल के दिन एफसी एशियन कप में बहुत सारे मैच खेले गए। तो उसमें दोस्तों एक मैच खेला गया था वियतनाम के बीच में और हांगकांग के बीच में। तो वियतनाम और हांगकांग के बीच में दोस्तों बहुत ही अच्छी मैच खेली गई, जिसमें बताया देखा गया कि वियतनाम को हांगकांग ने हराया जीरो एक से। वियतनाम की तरफ से एक भी गोल नहीं किया गया, वहीं हांगकांग की तरफ से एक गोल किया गया, जिसके बाद हांगकांग जो है वो इस चीज़ को जीत लिया। साथ ही एक खबर दोस्तों मैं आपको और बता देता हूँ, कतर जो है दोनों मैच जीत चुका है एफसी एशियन कप में। ग्रुप मैच जो चल रहा था, ग्रुप स्टेज पहला स्टेज जीत चुका है, दोनों मैच को, को कतर ने हराया अगली टीमों को, और कतर जो है सेमी क्वालिफाई कर चुका है। अगली खबर दोस्तों आ रही, last date will be February ten, the extension apply World Cup. भाइयों जैसा कि आप लोग जानते होंगे, कतर में हैया कार्ड को लेकर अब बखूबी अच्छे से जानते होंगे। अभी हैया कार्ड के बारे में भी जानते होंगे, ये विजिट वीज़ा टूरिस्ट वीज़ा के तौर पे ये काम कर रहा है। अब फीफा वर्ल्ड कप के दौरान इस हैया कार्ड को लॉन्च किया गया था। साथ ही बता दूँ आपको कि हैया कार्ड की वैलिडिटी जो है वो 10 फरवरी तक लास्ट रखी गई थी, पर एफसी एशियन कप को क्रेज को देखते हुए, मैच को देखते हुए गवर्नमेंट की तरफ से फिर से इसके डेट को बढ़ाया गया है। जी हाँ साथियों, दोस्तों इसकी डेट को बढ़ा दिया गया है 24 फरवरी दो हज़ार दो हज़ार चौबीस तक। पर दोस्तों इसकी लास्ट डेट एंट्री जो होगी वो 10 फरवरी ही होगी, यानी 10 फरवरी तक आप लोग एंट्री कर सकते हैं हैया कार्ड के ज़रिए और 24 तारीख तक रह सकते हैं। पर यदि 10 तारीख के बाद आप करना चाहोगे एंट्री तो कतर में नहीं मिलेगा, ये साफ तौर पर दोस्तों लिखा गया है। ये एंट्री वीज़ा के तौर पे, विजिट वीज़ा के तौर पे दोस्तों ये काम करेगा। तो जो भी लोग भी आप लोग आना चाहते हो आ सकते हो, यहाँ की खबरों को दोस्तों पढ़ सकते हो। The Qatari government has announced that the validity period for Hayya card has been extended until February 24, so visitor can attend the remainder of the ACA AFCN Cup happiness. तो जो भी भाई लोग आप लोग जाना चाहते हो, 24 तारीख तक आप लोगों के पास मौका है, फरवरी तक आप लोग जाकर देख सकते हो एफसी एशियन कप को और इसका लुत्फ़ उठा सकते हो। Hayya card validity has been extended, जैसा कि मैंने दोस्तों स्टार्टिंग में ही बताया कि हैया कार्ड की वैलिडिटी को फिर से बढ़ा दिया गया।
अगली खबर दोस्तों आ रही साथियों वो आ रही है वो आ रही है दोहा मेट्रो को लेकर। तो भाइयों एफ सी एशियन कप में दोहा मेट्रो का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जा रहा है। तो बताया दोस्तों ये जा रहा है कि लगभग 15 से 20 दिनों के अंदर एक वन मिलियन लोगों ने अब तक दोहा मेट्रो का इस्तेमाल कर चुके हैं, यानी लगभग 10 लाख लोगों ने। तो साथियों इसमें रिपोर्ट निकल कर ये आ रही है कि दस लाख दस लाख चालीस हज़ार नौ सौ तिहत्तर लोगों ने अब तक दोहा मेट्रो का इस्तेमाल किया गया। लगभग अड़तीस हज़ार तीन सौ सड़सठ लोगों ने अब तक दोहा लूसेल ट्रम का इस्तेमाल किया। तो कुल मिला के दस लाख उन्यासी हज़ार तीन सौ चालीस लोगों ने अब तक इसका इस्तेमाल किया है। तो बिजिएस्ट स्टेशन जो बताया गया है कि सबसे ज़्यादा बिजी स्टेशन लूसेल क्यून लूसेल और क्यूनबी और देश है और मिश्रिब है। तो ये सभी स्टेशन सबसे ज़्यादा बिजी बताए गए। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी। कोई भी मन में आपके सवाल हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद एंड टेक केयर।